नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है 524 पर। देखिए, आज हम फिर से एक नई वैकेंसी के साथ आपके सामने आए हैं। NHPC limited government of India enterprise की ये वैकेंसी है। तो देखिए, पहले NHPC के बारे में जान लेते हैं। NHPC है क्या बेसिकली? NHPC है नेशनल hydroelectric पावर कॉरपोरेशन, जो कि एक मिनी रत्ना कंपनी है, जिसका कि गवर्नमेंट अप्रोक्स 79% शेयर्स होल्ड करती है। देखिए, इसका जो बेसिकली वर्क रहता है वो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने में रहता है। तो इसी में भी रिक्रूटमेंट ओपन हुई है। पहले भी एक बार हुई थी, पर वो किसी कारणों से कैंसिल हो गई थी, तो ये दोबारा से वैकेंसी आई है। आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए, बहुत कम समय में आपको पूरी डिटेल में यहाँ पे बता दूंगा। आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो अपने जो भी मित्रगण होंगे इस वैकेंसी रिलेटेड उनसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। आइए शुरू करते हैं बिना समय गवाए। अंत तक बने रहिएगा। आप चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए, ये जो डेट है ये 31 तारीख को बिगिन हो गई है, यानी कि 31 जनवरी 2022 में, और जो इसका अंतिम तिथि रहेगी वो 21/2/2022 तक रहेगी। जो इसकी लास्ट फ़ी पे है वो भी 31/2/2022 तक रहेगी। और बाकी जो एग्ज़ाम की डेट है वो अभी इन्होंने घोषित नहीं की है कि एडमिट कार्ड कब आएंगे, एग्ज़ाम कब लिया जाएगा। वो डिपेंड करता है किस टाइप की सिचुएशन रहेगी आने वाले समय में, जैसे कि अभी पेंडेमिक चल रहा है। पर आप इस वैकेंसी को ज़रूर भरिएगा। अभी जब हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी पे तो भी आप देखिएगा। देखिए, जो फीस है यहाँ पे जनरल और इकोनॉमिक वीकर सेक्शन और ओबीसी की वो 295 है, प्लस 18% इसमें जीएसटी भी है। तो <clears throat> वो सब चीज़ इन्होंने मेंशन कर रखी है नोटिफिकेशन में। हम आपसे वही बात कर रहे हैं यहाँ पे जो बहुत ज़रूरी है। देखिए, उसके बाद फिर S C, S T, E S M और पी एच की अगर हम बात करें तो उनके लिए कोई फ़ीस नहीं है, बिल्कुल ज़ीरो है। इसमें मिनिमम एज अगर यदि आपने आप 18 वर्ष के हैं तो आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। जिसने भी डिप्लोमा किया है, फ्रेशर भी इसमें भर सकता है और एक्सपीरियंस होल्डर भी कर सकता है। और मैक्सिमम इसमें 30 ईयर्स तक की एज रहेगी, वहाँ तक आप भर सकते हैं। उसके बाद हम पोस्ट के बारे में जानकारी देंगे आपको कि पोस्ट है क्या बेसिकली। देखिए, यहाँ पे JUNIOR ENGINEER POST है सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की, जिसमें कि पोस्ट है 68, 37 और 31। देखिए, इसमें जो एलिजिबिलिटी इन्होंने रखी है कि आपकी डिप्लोमा में 60% अप्रोक्स मार्क्स हो, होने चाहिए, 60%। इसके अंदर फिर आपका जो full time 3 year regular diploma होता है वो होना चाहिए आपके पास। और यदि आपके पास बीटेक है पर डिप्लोमा नहीं है तो आप एलिजिबल नहीं है, पर वो बच्चे एलिजिबल होंगे इसके अंदर जो बीटेक होल्ड कर रहे हैं पर उनके साथ उनके पास 3 ईयर का डिप्लोमा भी है, तो वो भी बच्चे इसके अंदर एलिजिबल हैं। उसके बाद देखिए, हम जो पे की बात करेंगे कि आपको यहाँ पे यहाँ से पे कितनी मिलने वाली है गवर्नमेंट की तरफ से, तो पे इसमें रहेगी 29,600 से शुरू होकर 1,19,500 तक, 29,600 से लेके 1,19,500 तक। उसके बाद जो हम पोस्ट की बात करें कि पोस्ट का इन्होंने विभाजन किस तरीके से किया है इसके अंदर, तो देखिए जो रिजर्व पोस्ट है पीडब्ल्यूडी पी डब्ल्यू बी डी की पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ की, उसकी चार पोस्ट है। उसके बाद जो हम कैटेगरी वाइज पोस्ट देखें तो सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल में अगर हम एससी की बात करें तो ग्यारह पाँच पाँच, एस टी की बात करें तो चार तीन तीन, चार तीन दो सॉरी, ओ बी सी की बात करें तो उन्नीस आठ छः, ई डब्ल्यू एस की बात करें तो छः तीन तीन, और अगर हम अनरिजर्व की बात करें तो अट्ठाईस पंद्रह पंद्रह। आशा कर रहा हूँ कि आपको यहाँ से बहुत सारी चीज़ें बहुत जल्द क्लियर हो रही होंगी, आपको बहुत लंबा चौड़ा उसमें नहीं करना। अभी देखिए हम स्टेप्स के बारे में बात करते हैं कि आपको फॉर्म कैसे फिल करना है। देखिए मैं इसका आपको डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड करा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाके डायरेक्ट वहाँ से क्लिक करें लिंक पे और आप डायरेक्ट फॉर्म फिल करने की साइट पे पहुँच जाएंगे। तो उसके आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है और फॉर्म भरना कोई ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है वैसे, पर फिर भी मैंने आपको एक छोटी सी यहाँ पे जानकारी देने की कोशिश करी है। आप विजिट करिए NHPC की इंडिया डॉट कॉम पर, अपने पास सारे डॉक्यूमेंट्स रखिए जैसे कि matriculation, complete set of marksheets, उसके बाद फिर कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, उसके बाद फिर अगर आप रिजर्वेशन होल्ड कर रहे हैं डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास यदि आप डिसेबिलिटी का कोई रिजर्वेशन होल्ड कर रहे हैं, ठीक है। Certificate to conserve grades, C G P A, इस तरह का आपके पास सर्टिफिकेशन होना चाहिए। फिर आपको अपनी क्या करनी है, फोटोग्राफ अपलोड करनी है, सिग्नेचर अपलोड करने हैं और उसके बाद आपको प्रिंट निकालना है और उसके बाद अपना आपको क्या करना है, फ़ी पे कर देनी है। तो बहुत सिंपल सा, इसमें कोई ऐसा हार्ड फास्ट रूल नहीं है। तो आइए देखते हैं, अब बात करेंगे हम सिलेक्शन प्रोसेस के ऊपर कि सिलेक्शन किस तरीके से लिया जाएगा। सिलेक्शन इसमें आप चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इसी प्रकार की नई नई जानकारी आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। साथ में आपको यहाँ से एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिंक्स भी हम प्रोवाइड कराते रहेंगे। आप Telegram Channel पर भी जुड़ सकते हैं। देखिए सिलेक्शन प्रोसेस की अब हम बात करेंगे तो सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और जो टेस्ट सेंटर हैं वो हमने इसमें प्रोवाइड नहीं कराए हैं इस माध्यम से, पर बहुत कम सेंटर इसमें दिए हैं, तो जो आपको सूट करेगा सबसे ज़्यादा आप वही फिल करिएगा। ऐसा नहीं है कि हर सिटी के अंदर सेंटर दिए गए हैं। देखिए फिर इसके बाद हम बात करेंगे सिलेबस क्या है सीबीटी का। देखिए ड्यूरेशन जो है सीबीटी की तीन घंटे की रहेगी, 180 मिनट्स की सीबीटी है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, और नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी। यदि आप एक क्वेश्चन करते हैं और उसके बाद चार गलत करते हैं तो वो भी आपका जीरो हो जाएगा। तो यानी कि एक मार्क पे आपको, एक क्वेश्चन गलत करने पे आपको जीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग मिलेगी। तो उसके बाद जो टोटल मार्क्स हैं वो 200 मार्क्स का ये पेपर रहेगा, जिसमें कि इन्होंने तीन कैटेगरी में डिवाइड करा है, 140, 30 एंड 30। तो देखिए जो 140 है concern discipline civil electrical mechanical की है, यानी कि आपको 140 नंबर का पेपर जो देना होगा वो केवल अपनी ब्रांच का देना होगा। और जो बाकी के 200 <clears throat> जो 30-30 नंबर बचे हैं, 30 नंबर आपकी जनरल अवेयरनेस पे रहेगी और 30 नंबर की आपकी रीजनिंग रहेगी। तो यानी कि यदि पेपर आप क्लियर करना चाहें तो बहुत आसानी से कर सकते हैं। 140 और 30, 170 नंबर तो बहुत आसान है, जिसमें कि जनरल अवेयरनेस में भी अगर आप अच्छा पढ़ते हैं तो अप्रोक्स टेन टू फिफ्टीन नंबर्स आप ला सकते हैं। तो देखिए 140, 30 और 115 लगभग ये मान के चलिए आपके हो गए एक सौ पिचासी।
तो एक सौ पिचासी नंबर का तो आप कर, अटैम्प्ट कर सकते हैं और एक सौ पिचासी में से मैं मानता हूँ कि 120 तक नंबर आप अगर बहुत अच्छे से पढ़ाई तैयारी कर रहे हैं तो आप आराम से ले आएंगे और यही नंबर बहुत सफिशिएंट रहते हैं आज के समय में कट ऑफ क्लियर करने के लिए। इसके साथ आशा करता हूँ आपको ये यहाँ से बहुत सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। Energy is future, make it bright. अब बात करते हैं थोड़ी सी जनरल इन्फॉर्मेशन के बारे में। देखिए इसमें केवल इंडियन नेशनल एलिजिबल है, आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। देखिए इसमें साफ लिखा गया है candidate having B Tech B with the essential qualification therefore full time regular diploma is concern discipline is are not eligible. यानी कि इन्होंने कहा है कि यदि कैंडिडेट के पास यदि कैंडिडेट के पास बी बी टेक है पर विदाउट द एसेंशियल क्वालिफिकेशन, मतलब उनके पास क्या है, डिप्लोमा नहीं है, तो वो एलिजिबल नहीं है, जो कि हम अभी ऊपर आपसे बात कर चुके हैं। देखिए आपको एनओसी प्रोवाइड करना होगा यदि आप किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में वर्क कर रहे हैं और आप साथ में ये पेपर देना चाह रहे हैं तो आपको ज्वाइनिंग के टाइम पे एक एनओसी प्रोवाइड करनी होगी कि सर हम वहाँ से, उन्हें हमारे डिपार्टमेंट को कोई दिक्कत नहीं है कि हम यहाँ पे ज्वाइनिंग कर रहे हैं। उसके बाद यही सब यहाँ पे छोटी-छोटी बातें थी और कोई ज़्यादा इसमें कोई खास ऐसी बात नहीं है जिसके बारे में आपसे चर्चा करें। तो आशा करता हूँ आपको ये सारी वैकेंसी समझ में आ गई होगी अच्छी तरीके से। बहुत अच्छी वैकेंसी है, बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। अपना ध्यान रखिएगा। आप चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपना क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमारे से पूछ सकते हैं। धन्यवाद।